अब देखिए सब बंधा गया अंदर, स्टार्टिंग कॉइल, रनिंग कॉइल, पीछे भी स्टार्टिंग रनिंग, अच्छे से बांध लें। इससे बांधने से आपको फ़ायदा ये होगा, जो एक दो तार इधर उधर निकल जाता है, सारे एक जगह गोटे हो जाएंगे, ठीक है, एक जगह सारे आ जाएंगे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, कंटिन्यूटी फिर से आप चेक कर लें। जैसे देखिए, ठीक है, रेड वाला बीच का कॉमन था, इसमें मैंने रेड को जोड़ दिया, ब्लैक वाले में आ रहा है, ठीक है, येलो वाले में आ रहा है। आप एक बार बॉडी से चेक कर लें तीनों से कि बॉडी में तो कहीं शॉर्ट नहीं ना हो गया, नहीं हुआ है। यही शॉर्टिंग बचाने के लिए पेपर लगाया था कि बॉडी में शॉर्ट ना हो, ठीक है। अब हम लोग का सारा काम हो चुका है। अब इसमें बार्निश ऑयल डाला जाएगा, ठीक है। ये होता है कि इसको डालने के बाद तार एकदम सब एक दूसरे में सट जाएंगे, गोटा हो जाएगा। ये जितना सॉफ्ट है ये हार्ड हो जाएगा पत्थर की तरह सूख जाने के बाद ये, ठीक है। इसको अच्छे से डालें, ठीक है, सब में डालें, ठीक है, अच्छे से देखें कैसे। बहुत बड़े बड़े फैक्ट्री में जहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉइल बनते हैं, वहाँ पर एक टब में एक बर्तन में रखा होता है, उसमें से इसको बोर के निकाल दिया जाता है, थोड़े डुबा के निकाल दिया जाता है, तो वो और अच्छा हो जाता है। लेकिन आपके पास उतना नहीं है तो आप बस एक 250 का खरीदें। 250 में 3 पंखे में 4 पंखे में डला जाएगा, 3 तो आराम से डला जाता है। 60 रुपये का आता है, 50 से 60 रुपये का। अच्छे से डाल दें, इससे क्या होगा, सारा तार एक जगह गोटा हो जाएगा, ठीक है। इससे और अच्छा मैग्नेट बनेगा, आपके पंखे की स्पीड और बढ़ जाएगी, ठीक है। बिना डाले भी आप लगा देंगे तो ऐसे चलेगा पंखा, लेकिन इससे इसकी लाइफ बढ़ जाएगी, ठीक है। मैं पूरे डिटेल में बता रहा हूँ, कुछ कुछ स्टेप आप छोड़ सकते हैं, जैसे बांधना छोड़ सकते हैं, ये डालना छोड़ सकते हैं, चलेगा पंखा, लेकिन कॉइल जल जाएगा जल्दी, ठीक है। उसके बाद इधर भी डाल लें, ऐसे ही पूरे में आप डाल लें। थोड़ी थोड़ी देर मैं वीडियो रोक दे रहा हूँ, बहुत बड़ा ना हो जाए, ऑलरेडी बड़ा हो चुका है वीडियो। हाँ, अच्छा से समझने के लिए आपको पूरे अच्छे से देखने होंगे। इस पर भी आप डाल दीजिए, ये भी सट जाएगा आपस में सब, ठीक है। उसके बाद आप इसको पलट लें, ठीक है। पलट के भी देखिए आप बाहर तब आ चुका है थोड़ा थोड़ा, फिर भी आप थोड़े से भी डाल दें अच्छे से। अच्छे से डालने के बाद इसको अच्छे से सूखने के लिए धूप है तो धूप में रख दें, ठीक है। 1 घंटे आधे एक घंटे रख दें, अच्छा है, ठीक है। और उसके बाद ये जो बच जाएगा बार्निश, इसको एकदम अच्छे से रबड़ लगा दे या फिर किसी डब्बे में डाल के उसको एयर टाइट बंद कर दे, नहीं तो ये सूख जाएगा अपने से, रखे रखे ये सूख जाएगा आपका, सूख के हार्ड हो जाएगा पत्थर जैसा, ठीक है।
तो अब मैं इसको सूखने के लिए कुछ देर छोड़ देता हूँ, ठीक है। उस अच्छे से सूख जाने के बाद, जैसे एकदम अच्छे से सूख गया है, बारिश पूरा अच्छा से सूख जाने के बाद हाथ में लगेगा नहीं, चिपचिपाहट खत्म हो जाएगा। ये बहुत अच्छा, ये सारे तार एक आपस में सट चुके हैं अच्छे से। अब अच्छा मैग्नेट जो बनेगा, ठीक है। और इसके बाद देखिए आपको जब आपके पास ज़्यादा फैन बनने के लिए आने लगे तो आप नाम लिख दिया करें ऊपर, ताकि आपको दिक्कत नहीं हो। जैसे ये नाम और ये नाम मिला लीजिए, उसको बैठा लीजिए, ठीक है। तो इसको सबसे पहले इसमें, ये बहुत पुराना टाइप का फ़ैन है, बहुत वेटफुल फ़ैन है, ठीक है। पर अभी जो कॉइल हम लोग बिना कि कैसा भी फ़ैन रहे किसी तरह ये इसका RPM 350 से 400 से कम नहीं हुआ, कि बहुत हेवी कॉइल गिना गया है। करीब 250 कॉपर वायर हम लोगों ने इसमें लगाया है, ठीक है। ध्यान है, मैं ये स्टार्टिंग वाइंडिंग 350 और बाहर वाला 370 375, ठीक है। और ये बार्निश वायर मैंने आपको दिखाना भूल गया, ये है, ठीक है, फास्ट ड्राइंग इंसुलेशन वार्निश, ये वार्निश वायर है, ठीक है। ये आप दुकान पे बोलेंगे सारे सामान आपको एक ही दुकान में मिल जाएंगे, जहाँ पे ये मिलता है कॉपर वायर सारे वहीं पे मिल जाएंगे आपको, बहुत जगह जाने की जरूरत नहीं है। इसको अच्छे से बैठाएं और बिल्कुल फ्री घूमना चाहिए बैठने के बाद, ठीक है। इसको तोड़ना पड़ता है, तो मैं इसको अच्छे से बैठा लेता हूँ पहले। बैठने के बाद बिल्कुल फ्री, देखिए ये कितना फ्री है, बिल्कुल फ्री घूमना चाहिए, ठीक है। अभी मैं इसका कनेक्शन भी आपको अच्छे से बता दूंगा, ठीक है। कॉइल तो रेडी काम हो चुका है, कनेक्शन आप जानते होंगे तो आप इतना से आप खुद से भी कर सकते हैं, बट अगर नहीं जानते आप तो मैं कनेक्शन के बारे में भी अभी अच्छे से बता देता हूँ। मैं ऑलरेडी एक वीडियो कनेक्शन के लिए बता चुका हूँ, बट फिर भी मैं इसमें अच्छे से बता दूँगा, ठीक है। कसने के बाद ये जाम हो गया, ठीक है। तो इसको और अच्छे से पटकना पड़ेगा, पत्थर वत्थर पे पटक के, स्टोन पे, ताकि ये फ्री हो जाए। तो मैं इसको बराबर करके करके तब तक ये वीडियो रोकता हूँ। अच्छे से जब बैठ जाए, देखिए कितना फ्री घूमने लगा, एकदम फ्री घूमने लगेगा अच्छे से बैठ जाने के बाद, ठीक है। अब देखिए पहले और सब में होता है कि तार आप यहाँ से निकाल सकते हैं, ठीक है, ये कटा हुआ रहता है, इसमें कहीं कटा हुआ नहीं है, ठीक है। ये पुराना टाइप का फैन था, ठीक है। तो आप इस होल से यहाँ से तार को खींच सकते हैं बाहर। देखिए यहाँ पे एक होल देता है तार को बाहर खींचने के लिए, तो आप ऐसे तार को ऊपर से नीचे कीजिए और एक एक करके खींच लीजिए, टोटल टूल्स आप खुद से, बहुत नॉर्मल टूल्स लगे, ज़्यादा टूल्स लगे नहीं है। ये कोई भी तार मोड़ के आप कर सकते हैं, या फिर आपको जिस तरह सुविधा हो निकालने में आप उस तरह भी निकाल सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप भी ऐसे ही निकालें। बस आपको ध्यान देना है तो कॉइल्स के टर्न पे, ठीक है, और क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज पे, ठीक है, वो सब जो मैंने बताया बेसिक चीज़ उस पर ध्यान देना है, ठीक है। अब हम लोग इसको टेस्ट करेंगे। टेस्ट करने के लिए, ठीक है, कैपेसिटर चाहिए। तो आप कैपेसिटर जो आप लगाएंगे, कैपेसिटर यहाँ पे मैं 2.25 का लगा रहा हूँ, 2.25, 2.5 या फिर 3.25। 3.25 का लगाएंगे तो ये तो बहुत ही चलेगा, लेकिन आप क्या होता है ज़्यादा वैल्यू का लगाने से कॉइल जलने का भी खतरा ज़्यादा होता है, इसलिए मैं 3.25 पे ही लगाता हूँ। अगर इसी पे मेरा स्पीड अच्छा बनेगा तो फिर क्या ज़रूरत है मुझे अधिक का लगाने का, ठीक है। तो देखिए मैं अभी जस्ट चेक करूँगा, ठीक है, चेक करूँगा, इसीलिए इसी तार को लगा रहा हूँ, बाकी जहाँ पे लगाना है मुझे वो वहाँ पे मैं जाके लगा दूँगा, ठीक है। ये सब फ़ैन में क्या होता है, ये पुराने वाले फ़ैन में क्या होता है कंडेंसर के लिए अलग से देता है, ठीक है, लेकिन इसमें दूसरा होगा, ऊपर तरफ में कंडेंसर रखा है, ठीक है, तो इसलिए मैं कंडेंसर को अलग पकड़ के चेक कर लूँगा, ठीक है। अच्छे से तार छील लें। उसके बाद अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें। जो चीज़ अगर ठीक नहीं लगा तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बट कोशिश करें कि बता दें कि ये अच्छा नहीं लगा, ये आए ठीक नहीं है, तो मैं अगली वीडियो में उसे सुधारने की कोशिश करूँगा। अब आपको मीटर से मैं अच्छे से समझा देता हूँ, ठीक है। देखिए मीटर को कंटिन्यूटी रेंज में लगाना है, ठीक है, किसी भी पंखे में आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद 3 वायर निकला हुआ है, रेड जो मैंने कॉमन निकाला है, ठीक है। तो आप क्या करें, देखिए रेड से यहाँ भी आएगा एक रेजिस्टेंस 174, यहाँ पे, ठीक है, 218, ठीक है। तो वही करीब करीब जो हम लोग बना के क्या थे उसी के आसपास रहता है। ये बार्निश वार्निश डालने पर जब तार एक जगह होता है तो रेजिस्टेंस थोड़े से भारी करते उतना कोई खास अंतर नहीं पड़ता, ठीक है। अब आप क्या करें, इस वाले तार में रेड वाला जो कॉमन रहता है उसमें सप्लाई दे दें, ठीक है, उसमें एक ठो सप्लाई आप दे दें, ठीक है। उसके बाद क्या करें, कैपेसिटर जो है, कैपेसिटर को आप दोनों में दे दें, एक ब्लैक वाले में दोनों बच रहा है उसमें दे दें, ठीक है। और आप कॉइल आपने खुद देखा कैसे बिना गया, तो हमने स्टार्टिंग कॉइल को जब येलो किया है और रनिंग, ये जो येलो स्टार्टिंग कॉइल अंदर वाले से था और ये ब्लैक रनिंग कॉइल ये ब्लैक वाला है, स्टार्टिंग कॉइल से ये निकला है, तो आप इसमें देंगे। कहने का मतलब सिंपल आप समझ जाइए, एक तो ये कॉमन में दे दिया, अगर इस वाले तार को इसमें दीजिएगा तो जिस तरफ से पंखा घूमेगा, ठीक है, उसको आप मान लीजिए इसमें देने से क्लॉकवाइज घूम रहा है, तो फिर इस ब्लैक वाले को अगर इसमें दीजिएगा तो ये एंटी क्लॉक घूमेगा, ठीक है। तो मैं ब्लैक वाले में दे देता हूँ क्योंकि मुझे पता है रनिंग कॉइल से ब्लैक वाला ही निकला है, ठीक है। अब मैं इसको सप्लाई दूंगा, ठीक है। इसके लिए क्योंकि इसका कैपेसिटर होल्डर मेरे पास नहीं है, जहाँ जहाँ का पंखा है मैं वहाँ छोड़ के आया हूँ, तो मैं यहीं से आपको पकड़ के ऐसे करके ऐसे चेक करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, ठीक है। तो इसको मैं लगाता हूँ प्लग में, ठीक है। अभी स्विच ऑफ है, ठीक है। मैं क्या किया, इसको अच्छे से पकड़ ले, सुरक्षित तरीके से पकड़ ले, क्योंकि ये बहुत वेटफुल पंखा है, ठीक है। और स्विच मैं अपने भाई की मदद से बोल रहा हूँ स्विच ऑन करने के लिए। जैसे स्विच ऑन किया जा रहा है, स्विच ऑन कर दिया। देखिए देखिए इतना वेटफुल फैन का स्पीड देखिए, बहुत अच्छा स्पीड है, ठीक है। और कैपेसिटर मात्र 2.25 के कैपेसिटर पर, अगर इसमें आप 2.5 पर डालेंगे तो और स्पीड बढ़ जाएगा, 3.15 पर डालेंगे तो और बढ़ जाएगा, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूँ कि आप लोग इसको बनाएंगे और मुझे कमेंट करेंगे कि बना कि नहीं बना, और बना तो आपके फ़ैन का स्पीड क्या है, ठीक है। आशा करता हूँ कि आप लोगों को ज़रूर वीडियो पसंद आएगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।